बीएमएल की बात की, तो ये एक स्टॉक था। चले चार पांच स्टॉक लेते हैं। Kiran Jadhav भी जी हमारे साथ आज बने हुए हैं। किरण जी पहले तो नमस्कार, आप पहली बार शो पे आए, आपका स्वागत है। तो तीन चार स्टॉक हम बात कर रहे थे पहले और मोमेंटम भी अच्छा, मैंने सुबह भी मेंशन किया था आपको। एक तो पहले एबीबी में ले लेता हूँ और Siemens ले लेता हूँ, दो दो स्टॉक करके लेंगे। इसमें क्या हुआ है कि अगर आप देखें तो ये दोनों स्टॉक्स में मोमेंटम बहुत अच्छा था। वीकली भी दे दीजिए इसमें, मंथली भी दे दीजिए एबीबी में, और एक ईयरली और क्वार्टरली वो भी दे दीजिएगा। तो ये सब स्टॉक्स जो हैं, और Siemens भी ले लेते हैं। ये दोनों स्टॉक मैं आपके लिए डाल दूंगा। Siemens में मोमेंटम उतना नहीं था जितना एबीबी में था, मगर एबीबी में बहुत तेज मोमेंटम आया। अगर आप देखें तो बिल्कुल एक्यूमुलेशन पैटर्न पे स्टॉक चला है और एक क्वार्टरली भी उसमें देख लें, मगर एक्यूमुलेशन अभी शुरू हुआ है इसमें, इसलिए अगर आप देखें तो बहुत सारे रेजिस्टेंस एक साथ तोड़ के स्टॉक निकला है। Siemens भी जो है एक बार वो डाल देते हैं, देखते हैं अगर उसमें उस किस्म का मोमेंटम है कि नहीं। किरण जी, अगर आपने ये दोनों स्टॉक देखे हो एबीबी और Siemens आपके चार्ट पे,
दोनों का अगर कंपेयर करते हैं तो बेसिकली एबीबी बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। एक मीडियम टर्म चार्ट्स पे एक ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न फॉर्मेशन का भी को, uh, का भी कंफर्मेशन हो गया है। तो बेसिकली 700 का एक अहम लेवल था, 700 के ऊपर अगर चलता है एबीबी जो कि आप अभी ट्रेड करता नजर आ रहा है, तो मेरे ख्याल से अभी करीबन 800, 809, 810 के इमीडिएट टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं, पर ये अगले एक हफ्ते के लिए होगा। अगर Siemens की बात करें तो बेसिकली Siemens उस उससे एबीबी के कंपैरिजन में थोड़ा सा हल्का नजर आ रहा है, तो इधर से करीबन 650 675 के नेक्स्ट टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं Siemens में।
जी। तो एक और हमने बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग स्टॉक की बात की थी बीच में, Paper Prod, अगर आपको याद है हमने पाँच दस दिन पहले उसको एक वैल्यू पिक में भी लिया था। आज मेरे ख्याल से विवेक जी या रजत जी बता रहे थे कि प्रमोटर जो इंडियन प्रमोटर थे उन्होंने अपना तीन परसेंट स्टेक बेच दिया था। मैं थोड़ा सा फंडामेंटल इसमें दे रहा हूँ कि इसमें फंडामेंटल्स भी हैं। 66% ये, आ, ये मेरे ख्याल से फिनिश कंपनी है जो ओन करती है, पैकेजिंग लीडर है, शायद पुणे में ही है, तो किरण जी को ज़्यादा नॉलेज होगी उसके बारे में। मगर आ, जो उसका प्लांट है अब वो 67% वो है, और ये चार्ट आपके सामने है, तो बहुत ही उम्दा क्लीन चार्ट है। और जहां तक लोकल प्रमोटर्स ने दिया था उसकी वैल्यू कोई 191 आ रही थी, जो तीन परसेंट वो एग्जिट किए हैं। तो मैंने पहले भी जब ये वैल्यू पिक भी लिया था मैं यही कह रहा था कि शायद लगता है कि एक डीलिस्टिंग कैंडिडेट हो, वैसे भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, तो ये टेक्नो फंडामेंटल लेके चले, और आज चला भी बहुत जोर से है। तो किरण जी अगर इस पर आप टेक्निकली आप कह सकें क्या हो रहा है?
टेक्निकली आशु जी अगर देखा जाए तो 2006 से आज तक ये हमेशा 90 रुपीस पे जाके हम फिक्स होते दिखाई दे रहे थे। हमेशा 90 के बाद हम एक इस, इसमें एक नीचे, नीचे निचला स्तर देखने को मिलता था। आज पहली बार 90 के ऊपर जाके ट्रेड करता नजर आ रहा है, बहुत अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ट्रेड कर रहा है। तो ये बेसिकली टेक्निकली ये कहलाता है कि एक चेंज इन फंडामेंटल्स चार्ट पे दिख रहे हैं। तो जैसे आशु जी आप बोल रहे थे टेक्नो फंडा, वो वही एक चीज चार्ट पे दिखाई दे रही है। तो मोमेंटम के लिए इमीडिएट टारगेट करीबन 97 का होगा। ये आज या कल तक हो सकता है, पर अगर एक मीडियम टर्म से लेके चलते तो इधर से 100% रैली आप, आपको देखने को मिल सकती है, यानी टारगेट करीबन 180 का हो सकता है।
जी, तो Wockhardt का स्टॉक, हाँ जी शुभम जी डालिए, आप Wockhardt की बात कर रहे थे, क्या है दिखाइए क्या है उसमें। हाँ जी, तो ये तो पेपर प्रोडक्ट्स हो गया ना, ये देख लिया आप तो, चलो। डालिए डालिए, देखते हैं क्या है, कोई संभावना है कि नहीं, देखते हैं। हाँ तो ज़रा इसका दिखाइए, एक हफ्ते का चार्ट दिखाइए पहले। हाँ Wockhardt में पहले वो देखना चाहते हैं हम। अच्छा, तो फिर देखते हैं उसमें क्या हो रहा है। ठीक है, मैं मेरे पास अभी वो आपकी चार्ट नहीं है तो मैं देख नहीं सक रहा हूँ। ज़रा मैं कहता हूँ ज़रा इसको चलाइएगा ज़रा सामने, मेरे को चार्ट नहीं दिख रही है। हाँ जी किरण जी, अगर आपने उसमें कुछ देखा आपको डे ट्रेड के लिए डायरेक्शनली कुछ है Wockhardt में?
Wockhardt में डायरेक्शनली हो सकता है, पर ये करीबन 460 तक जा सकता है, पर आज के लिए ऐसे नहीं बोल सकते, पर अगले 2-3 दिन में एक मोमेंटम जरूर मिल जाएगा इसमें। ये एक बेहतरीन कंसोलिडेशन दिखाई दिया है करीबन पूरे जनवरी और फरवरी महीने आज तक का अच्छे कंसोलिडेशन के बाद आज निकलते हुए नजर आ रहा है, तो 460 के टारगेट्स के लिए आप खरीद सकते हैं।
जी चलिए, तो हम बाकी स्टॉक्स पे जाते हैं। अमूमन ये होता है कि चार पांच स्टॉक मैं कोशिश करता हूँ आपके लिए निकालने के लिए, मगर जिस दिन मार्केट अच्छा हो उसमें बहुत स्टॉक निकलते हैं। एक चीज थोड़ी सी चिंताजनक है, बहुत सारे आपके IT के स्टॉक चले थे, वो सब जो है बैकग्राउंड में चले गए। जैसे बीच में आर सिस्टम्स चला था, ट्राइजन चला था, आपके बहुत, बहुत सारे पोलारिस, ये छोटे मोटे स्टॉक। मगर आज आप ध्यान रखना क्योंकि IT में वो मोमेंटम है नहीं, वो बंद हो गया एकदम मिल्क। और ये मुझे ठीक नहीं लगता क्योंकि कभी भी मार्केट में जो है नलका बंद नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा धीरे हो जाए तो ठीक है, मगर यहाँ जब बंद हो जाता है ना तो मुझे लगता है जी फिर ये चक्कर क्या है, ये स्टॉक किसके पास था, ये कैसे हो गया ऐसे। तो आज उस किस्म की सिचुएशन है, मैं दो मिनट में उसके बारे में बात करूंगा। चलो पहले अच्छी बात करते हैं जिसमें जैसे कोई आपके पैसे बन सके। तो मैं दो स्टॉक लेना चाहता हूं, स्पिक, और मैं देखिए पहले मैं कोशिश करता हूं कि लॉन्गर टर्म चार्ट देखूं, मगर डे ट्रेड है तो डे ट्रेड के लिए पहले वो देखनी पड़ती है ना। तो आप स्पिक देखो और Kothari Products देखो, इन दोनों में आज मोमेंटम है। और कोठारी में कोई दस पंद्रह दिन का पहले का मोमेंटम था, वो दोनों दिखा दीजिए जरा, क्वार्टरली दिखा दीजिएगा, मंथली, वीकली, और स्पिक भी दिखा दीजिए। तो स्पिक में क्या हुआ, बीच में मोमेंटम आया, आ, उसके बाद जो है आप थोड़ी से आपने उसमें डाउनवर्ड चैनल देखा। अब मैं इसको सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि आज चल रहा है, मगर Kothari Product में एक महीने में ट्रेंड है, तो इसमें थोड़ा सा ज्यादा ट्रेंड है, वो दूसरे स्टॉक में मैं नहीं कह सकता हूं। मगर देखिए आजकल तो पता ही नहीं चलता ना कौन सी चीज जाके सीधा बीस परसेंट लग जाती है, इसलिए मैंने दोनों दिखा दिया आपको। Kothari Products में जरूर एक टाइम कॉन्फर्मेशन है। किरण जी, अगर ये दोनों स्टॉक आपने देखे हों।
बेसिकली Kothari Product ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है चार्ट्स पे, मोमेंटम बहुत ज़्यादा है, वॉल्यूम्स भी हमने अगर देखे तो करीबन लास्ट 2 इयर्स के एवरेज वॉल्यूम्स के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। तो चार सौ, छह सौ चालीस का टारगेट आपको इसमें मिल सकता है, 640 से लेके 660 के टारगेट्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
जी, तो मैंने और चार पांच स्टॉक बनाते, मैं आपसे उसकी बात कर लेता हूँ। देखिए एक ऐसी चीज़ है आज थोड़ी सी हैरान की है, क्योंकि शुगर की प्राइसेस आप अगर जाके इंटरनेशनल एक्सचेंजेस में भी देख लें तो काफ़ी स्ट्रेंथ पे है। तो लोएस्ट पॉइंट से लेके बीस परसेंट ऊपर शुगर की प्राइसेस चढ़ी हैं।
और जो इन्वेंट्री है, मैंने जैसे मेंशन किया था, ब्राजील में 30 साल में सबसे ज़्यादा सूखा इस बार पड़ा है, तो शुगर, कॉफ़ी, कॉटन सबको इम्पैक्ट किया है। मगर ठीक है, तो दो स्टॉक जो आज चले मैं उनके बारे में कह देता हूँ। एक शक्ति शुगर है, एक आउट शुगर है। ज़्यादा चार्टिकली इस पर नहीं जाते हैं क्योंकि कोई शुगर में खास चार्ट्स हैं नहीं इसलिए, मगर मैं फिर भी आपको वीकली और एक मंथली दिखा देता हूँ, आप वो दोनों देख लो, शक्ति शुगर का और आउट का। मगर इसमें ज़्यादा चार्ट में घुसेंगे नहीं क्योंकि चार्टिकली इसलिए नहीं कह रहा था मैं ज़्यादा, क्योंकि कमोडिटी है तो वहां चले थे। चलिए चार पांच और स्टॉक लेते हैं। एक सेलन टेक्नोलॉजी एक्सप्लोरेशन में बहुत साफ चार्ट थी और आज फिर से उसमें थोड़ा सा मोमेंटम आया। अगर आप एक साल की Selan Exploration की चार्ट डालें और क्वार्टरली भी डालें, फर्स्ट क्लास चार्ट है उसकी। और एक दूसरा स्टॉक अलग किस्म का मैं आपको बताना चाहता हूं, Mold - Tech technologies. Mold - Tech technologies में शॉर्ट टर्म मोमेंटम था। सेलन अगर आप देखें तो इसका ईयरली मोमेंटम, क्वार्टरली मोमेंटम बहुत स्ट्रांग है। आज चला है तो अच्छी चीज ये होती है, जिस स्टॉक में पहले से ही मोमेंटम है अगर वो थोड़ा और चल जाए तो चार्ट आपके सामने प्रत्यक्ष है, आप खुद ही देख लो किस किस्म की चार्ट है इसमें। Mold - Tech में यह है कि अगर आप देखें बिल्कुल साफ ट्रेंड आपके सामने दिख रहा है और स्पीड पकड़ रहा है, ऐसा है जैसे रनवे पे स्टॉक आ रहा है। तो क्या होता है, क्यों ये क्यों होता है? कभी कभी इसलिए होता है कि एक स्टॉक इस लेवल पीक पे पहुंच के फिर जो है डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करता है, मगर अभी जब तक चल रहा है तो फिर डिस्ट्रीब्यूशन होगी तो देखेंगे ना, अभी तो नहीं हुई है, तो स्टॉप लॉस जरूर रखिएगा। तो Selan Exploration और Mold - Tech टेक्नोलॉजीज अगर आपके पास ये दो।
हाँ, Mold - Tech की बात करें तो बेसिकली इधर से और मोमेंटम जारी है, तो मेरे ख्याल से ये अगर 54 55 लेवल से नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है तो इधर तक जा सकता है। सेलन की बात करें तो बेसिकली Selan Exploration बहुत ही बेहतरीन चार्ट है, मोमेंटम बहुत ही अच्छा है, तो मेरे ख्याल से इधर आप 455 का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और इस, इसका टारगेट अभी इमीडिएट यानी 488 से 490 का एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
जी, एक स्टॉक किरण जी आप डिस्कस कर रहे थे, मेरे ख्याल से आ, आ, हमने इसमें भी लिया था, फटाफट पे लिया था शायद, आ, तो जरा इसको डाल दें CESC, एक हफ्ते का इस पे इसका स्टॉक डाल दें और इसका एक महीने का भी दे दें CESC का। आ, तो आज जो है कोई दो प्रतिशत ऊपर है, तीन प्रतिशत, मैं देख लेते, पहले चार्ट देख लेते हैं फिर देखते हैं उसमें कुछ हो रहा है कि नहीं। और आप भी देखो, आप भी देखो, आप ये सिर्फ सिर्फ सुनो मत, यहाँ पर कोई वो बड़ी चीज नहीं है चार्ट में, इसलिए मैं हमेशा आपसे इंसिस्ट करता हूँ कि कोई कितना भी फंडामेंटल देखो, चार्ट साफ है आपके, आप वीकली चार्ट बिल्कुल साफ निकली है इसकी। तो चलो अब एक बार हम देख लेते हैं इसकी मंथली चार्ट कितनी साफ है। मगर अगर आप डे ट्रेडिंग कर रहे हो, जो अभी की चार्ट है उस पर ज्यादा वेटेज दो, मतलब सत्तर प्रतिशत आप ये छोटी अभी वाली चार्ट देखो, फिर तीस प्रतिशत बाकी वाली। अगर आप लॉन्गर टर्म ट्रेडिंग कर रहे हो तो लॉन्गर टर्म चार्ट देखो। तो अभी मंथली में भी देखो तो पंद्रह दिन से बिल्कुल साफ मूव निकला है और दो तीन रेजिस्टेंस तोड़ के स्टॉक निकला है। मगर किरण जी आप बताइए।
बेसिकली अगर सीएससी की बात करें तो जनवरी महीने से एक अच्छा टाइम करेक्शन और प्राइस करेक्शन दोनों भी हुआ है और ये कंसोलिडेशन होने के बाद आज वापस एक बार फॉलिंग ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। फॉलिंग ट्रेंड लाइन की वैल्यू 460 है, इसलिए आपको स्टॉप लॉस 458 पे लगाना चाहिए, लॉन्ग बने रहना चाहिए और इसका इमीडिएट टारगेट 480 से 482 हो सकता है। पर अगर आप मीडियम टर्म के हिसाब से अगर इन्वेस्ट करते रहे तो आपको इधर से 550 के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं।
जी तो ठीक है।